अभी तक हमने वो सारे DEDUCTION पढ़ लिए हैं जो हमारे B.COM फिफ्थ सेमेस्टर में टोटल इनकम को कैलकुलेट करते समय यूज होगा। अब हम कुछ कंबाइंड DEDUCTION के एग्जाम्पल करेंगे जिससे कि आप जब टोटल इनकम वाला चैप्टर पढ़ोगे तो आपके लिए इजी हो जाएगा। तो बस कुछ एग्जाम्पल हम देखेंगे, उसके बाद सीधे हम टोटल इनकम वाला चैप्टर स्टार्ट करेंगे। तो ILLUSTRATION 17 है ये HC MEHROTRA बुक का INCOME TAX की। इसमें फर्स्ट पॉइंट है income under the head salaries of Mister Ram is seven lakh sixty five thousand rupees. तो सैलरीज हेड में मिस्टर राम का इनकम इतना है seven lakh sixty five thousand rupees. जैसे सैलरी हेड आप देखो पाँच हेड होते हैं, इनकम फ्रॉम सैलरी उसी में रिटायरमेंट भी आ गया, फिर उसके बाद आता है हाउस प्रॉपर्टी, फिर आता है आपका, अ, कैपिटल गेन्स, फिर आ जाता है profit and gains from business और प्रोफेशन, और लास्ट होता है इनकम फ्रॉम अदर सोर्सेज। जब आप इन पाँच हेड को ऐड करते हो तो आ जाता है आपका ग्रॉस टोटल इनकम। उसमें से जो DEDUCTIONS आप लेस करोगे 80C टू 80U, तब जाके आपका आता है टोटल इनकम। तो यहाँ पे बेसिकली ये सारे एग्जाम्पल से आपको सारे DEDUCTION को कैसे कहाँ लेस करना है वो समझ में आ जाएगा आपको। फर्स्ट पॉइंट ये होगा इनकम फ्रॉम सैलरी दे रखा है और इस, अ, इस क्वेश्चन में आप देखोगे और कोई हेड का नहीं दिया है, तो इनकम फ्रॉम हेड सैलरी जो दे रखा है यही हमारा ग्रॉस टोटल इनकम हो जाएगा, क्योंकि बाकी किसी भी हेड से इनका इनकम दिया नहीं हुआ है। He deposit, he deposited rupees 90,000 in PPF, Public Provident Fund, rupees 20,000 in RPF, Recognized Provident Fund, and paid tuition fee of his son rupees 18,000. अब आपको तुरंत इससे याद आना चाहिए 80C। 80C को पढ़ाते वक्त मैंने बताया था deduction in respect of life insurance premium and provident fund except unrecognised provident fund, मतलब कि अनरिकॉग्नाइज्ड प्रोविडेंट फंड को छोड़ के बाकी life insurance premium, provident fund, RPF सब कुछ 80C में आ जाता है। तो वही आप देख रहे हो 90,000 पीपीएफ में ये भी 80C में क्वालिफाई है, आरपीएफ ये भी 80C में क्वालिफाई है, paid tuition fee of his son, तो tuition fee of his son भी क्वालिफाई रहता है 80C में। ये सिक्स्थ पॉइंट में मैंने बताया था आपको, tuition fee excluding payment toward development fees, तो ट्यूशन फी जो रहता है वो भी 80C में अलाउ है। तो ये 90,000 प्लस 20,000 1,10,000 और ये प्लस 18,000 1,28,000 रुपीज अभी तक 80C में हम क्वालिफाई मान के चल रहे हैं। ही, मान के क्यों चल रहे हैं? क्योंकि भाई इसका एक एक्सीड लिमिट तो है, एक अपर लिमिट भी तो है, जो कि 80C plus eighty triple C plus eighty double C D subsection 1 को मिला के 1,50,000 से ज्यादा नहीं होना चाहिए। तो अभी 1,28,000 उसके अंदर में है तो हम इसलिए मान रहे हैं कि है। उसके बाद ही deposited rupees 25,000 in the pension fund of LIC of India. तो जब कभी भी कोई भी पर्सन पेंशन पाने के लिए एलआईसी के, अ, या किसी भी इंश्योरेंस कंपनी के, अ, उसमें, अ, ऐसा कुछ इन्वेस्ट करता है जिससे कि रिटायरमेंट की एज के बाद उसको पेंशन मिले, अ, मंथली, तो इन्होंने 25,000 रुपए पेंशन फंड में एलआईसी ऑफ इंडिया में जमा किया था। तो इसके लिए एक अलग से सेक्शन है जो कि है एट्टी ट्रिपल सी।
ये deduction in respect of contribution to certain pension fund, ठीक है। तो इस, इसका deduction अमाउंट क्या है, अमाउंट पेड और रुपीज 1,50,000। यही चीज एट्टी सी का भी था, ठीक। उसके बाद है ही paid interest rupees 15,000 on loan taken from a financial institution for his higher education. तो एट्टी ई की बात हो रही है। ये एट्टी ई में हमने पढ़ा था कि एट्टी ई कहते हैं कि जब कोई भी पर्सन एजुकेशन के लिए लोन लेता है, और वो एजुकेशन किसके लिए, वो एजुकेशन के लिए individual, spouse and children of individual और for the student whom the individual is legal guardian. मतलब कि वो खुद के लिए, स्पाउस के लिए, चिल्ड्रन, अ, अपने चिल्ड्रन के लिए, और या फिर जिसका वो लीगल गार्जियन हो, अगर उसके लिए उन्होंने लोन लिया है तो उसके इंटरेस्ट के रिगार्डिंग 8 साल तक deduction मिलेगा एट्टी ई में जब से स्टार्ट हुआ है लोन जाना। तो यहाँ पे कुछ गिवन नहीं है डेट, तो हम मानेंगे कि इन्होंने ये भी 8 साल पूरे नहीं हुए हैं, तो इंटरेस्ट है 15,000 रुपए, तो ये पूरा का पूरा आप लिखोगे deduction under section eighty E interest on loan for higher education, तो ये आ जाएगा, ठीक है। अब एक चीज आप यहां देखो, ये था सेकंड पॉइंट एट्टी सी से रिलेटेड और ये थर्ड पॉइंट है एट्टी डबल सी से रिलेटेड। ऐसे तो अगर सिर्फ एट्टी सी दिया है तो इसका भी अकेले का लिमिट केवल 1,50,000 है और इसका भी अकेले का लिमिट 1,50,000 है। लेकिन एक और सेक्शन हमने पढ़ा है eighty double C E. Eighty double C E क्या कहता है? एट्टी डबल सी ई कहता है कि eighty C plus eighty triple C plus eighty double C D subsection 1, इन तीनों को कंबाइन मिला के 1,50,000 से ज्यादा नहीं होना चाहिए। मतलब अगर ये अकेले होता तो भाई इसमें 1.5 लाख से ज्यादा नहीं जा सकते, ये भी अकेले होता तो इसमें 1.5 लाख से ज्यादा नहीं जा सकते। लेकिन एक और सेक्शन है एट्टी डबल सी ई जो कि कहता है कि भाई इन तीनों सेक्शन को मिला के 1,50,000 से आप ज्यादा नहीं दोगे। तो आप क्या करोगे, जब आप ये क्वेश्चन सॉल्व करोगे तो एट्टी सी और एट्टी ट्रिपल सी और जो भी इन तीनों में से जो जितने दिए उन सबको ऐड कर लेना। अगर ये तीनों मिला के 1.5 लाख से ज्यादा होगा तो आप सिर्फ और सिर्फ 1.5 लाख रुपए का deduction दोगे, उससे कम है तो, तो ठीक है, चलेगा वो। उसके बाद compute his total income for the assessment year 2022-23। अब हम सॉल्यूशन देखेंगे इसका, सॉल्यूशन illustration 17 का। तो इसमें सबसे पहले आप बना लोगे format computation of total income, फिर जो भी उस समय असेसमेंट ईयर आपका चल रहा होगा वो लिख देना। अभी इस बुक के अकॉर्डिंग 22-23 चल रहा तो हम उसी को मान के चल रहे हैं। फॉर द असेसमेंट ईयर 2022-2023।
अब यहाँ पे हम सबसे पहले लिखेंगे, यहाँ सैलरी दे रखा है तो इनकम फ्रॉम सैलरी, उसके बाद पांच हेड और होते हैं, उन पांच में से, अ, बस एक ही हेड दिया है, बाकी चार हेड का कोई भी इनकम नहीं है इनका। तो बस यही वाला जो दे रखा है seven lakh sixty five thousand rupees, आप ये यहाँ लिखना। उसके बाद दोबारा से यहाँ नीचे लिख देना, यही हो गया आपका gross total income seven lakh sixty five thousand. भाई और कुछ है ही नहीं, तो सैलरी और उन सबको ऐड करके वो सब नील ही माना जाएगा, जीरो माना जाएगा, तो seven lakh sixty five thousand gross total income आ गया। अब आप लेस करोगे डिडक्शंस। अब जिस जिस सेक्शन में दिया हुआ है, जैसे जैसे आपने पढ़ा है, deduction under section eighty C to eighty U, जो जो होगा वो सब आप देते जाना। तो सबसे पहले यहाँ एट्टी सी का दिए रखा है, तो deduction अंडर सेक्शन आप लिखोगे एट्टी सी, उसमें पीपीएफ दे रखा है नाइन्टी थाउजेंड रुपीज। उसके बाद आरपीएफ दे रखा है ट्वेंटी थाउजेंड रुपीज। Then आपका ट्यूशन फी ऑफ सन, तो ट्यूशन फी ऑफ सन ये भी एट्टी सी में आता है एटीन थाउजेंड रुपीज। एट्टी सी का और कुछ नहीं दे रखा है, इन तीनों को आप ऐड करो और यहां लिख दोगे one lakh twenty eight thousand rupees. उसके बाद एट्टी सी का और कुछ नहीं दिया है, तो ऐसे तो अगर एट्टी सी का और कुछ नहीं दिया है और eighty double eighty triple C भी ना दिया होता, eighty double C D subsection one भी ना दिया होता, तो हम सीधे सीधे यहाँ लिखते कि भैया एट्टी सी का मैक्सिमम लिमिट होता है डेढ़ लाख रुपए, जो कि इससे कम है, ये पूरा क्वालिफाई कर दो। लेकिन यहाँ एट्टी ट्रिपल सी भी दिया है और मैंने आपको बताया एट्टी डबल सी ई के थ्रू ये सारे, ये तीनों आपस में मिले हैं, eighty C, eighty double, eighty triple C, eighty double C D subsection one, ये तीनों मिले हुए हैं। तो अकेले इसका आप अभी नहीं कुछ तय करोगे। फिर तीसरा वाला पॉइंट आप देख लोगे वो एट्टी डबल सी से, एट्टी ट्रिपल सी से रिलेटेड है, तो आप लिखोगे deduction under section eighty double sorry triple C, तो इसमें क्या है, पेंशन फंड ही आता है, तो पेंशन फंड कितना है, पच्चीस हजार रुपए, twenty five thousand rupees, twenty five thousand rupees. फिर से आप देख लो, इसका अकेले का अगर अकेले दिया है तो मैक्सिमम लिमिट वन लाख फिफ्टी थाउजेंड है, इसका अगर अकेले दे रखा है तो वन लाख फिफ्टी थाउजेंड होता है। लेकिन अगर ये सब एक ही क्वेश्चन में एक ही पर्सन का कंबाइन दे रखा है कि उन्होंने एट्टी सी में भी ले रखा है deduction, एट्टी ट्रिपल सी में भी और eighty double C D subsection one में भी, तो आप इनका अकेले अकेले डेढ़ लाख नहीं दोगे, इन सबका मिला के डेढ़ लाख रुपए दोगे। ध्यान रखना, नहीं तो गलत हो जाएगा। अब आप इन दोनों को ऐड करोगे तो इन दोनों को ऐड करने से आ जाएगा One lakh fifty three thousand. अब देखो आप इसको ऐड कर रहे हो आप तो ये वन लाख फिफ्टी थाउजेंड से ज्यादा हो जा रहा है। हम्म, तो ये आप क्या लिखोगे, ये है eighty C plus eighty triple C और eighty double C D subsection one नहीं है, जीरो होगा तो वो तीनों मिला के ये रहा, ठीक है। उसके बाद आप क्या लिखोगे, जो एक और सेक्शन अभी मैंने आपको दिखाया था, deduction under section eighty double C E, ये क्या कहता है, ये कहता है कि eighty C plus eighty triple C plus eighty double C D subsection one, इन तीनों को कंबाइन मिला के मैक्सिमम जो है वो डेढ़ लाख होना चाहिए, उससे ज्यादा नहीं होना चाहिए, ये ये कहता है। तो आप देखो इसमें कितना ज्यादा है, तीन हजार रुपए ज्यादा है, तो वो तीन हजार आप काट दोगे। आप सिर्फ deduction under section eighty double C E के, के मुताबिक केवल इसमें कितना दोगे आप, one lakh fifty three thousand में से केवल one lakh fifty thousand rupees आप क्वालिफाई करोगे, ठीक। ये हो गया एट्टी डबल सी ई। अब इन दोनों से आपको कोई मतलब नहीं, इसका आपने हिसाब कर दिया, दोनों को मिला के one lakh fifty three thousand हो रहा था। एट्टी डबल सी ई कहता है इन तीनों को मिला के एक लाख पचास हजार से ज्यादा नहीं होना चाहिए, तो ये तीन हजार ज्यादा था तो वो तीन हजार हमने काट दिया, केवल डेढ़ लाख रुपए अब आप डिडक्शन दोगे एट्टी डबल सी ई में। अब आ जाओ, उसके बाद है फोर्थ पॉइंट, वो दे रखा है इंटरेस्ट ऑन लोन। उन्होंने एक लोन लिया था फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन से अपने हायर एजुकेशन के लिए, तो ये क्वालिफाई है किसमें, deduction under section eighty E में। जिस साल लोन लिया है वो साल से मिला के टोटल आठ साल तक, तो ये है पंद्रह हजार, कोई डेट नहीं दी है तो आप मानोगे ये उसके पीरियड के अंदर ही है। तो deduction under section eighty E ये कहता है interest on loan for higher education, for higher education कितना दे रखा है ये, फिफ्टीन थाउजेंड रुपीज, यहां लिख दो आप। अब जो जो डिडक्शन है उसको ऐड करके आप आउटर कॉलम में लिखो, तो ये एट्टी सी और एट्टी ट्रिपल सी जो था इसका हिसाब हो रखा है यहाँ एट्टी डबल सी ई में एक डेढ़ लाख रुपए इन, इन दोनों का मिला के, उसके बाद एट्टी ई का पंद्रह हजार आप पूरा लोगे, इन दोनों को आप ऐड कर दो, इन दोनों को आप ऐड करोगे तो ये आ जाएगा one lakh sixty five thousand rupees. अब ये one lakh sixty five thousand को आप लेस कर दोगे seven lakh sixty five thousand में से, तो ये आ जाएगा सिक्स लाख रुपीज। और ग्रॉस टोटल इनकम में से जब आप डिडक्शन लेस करते हो तो यही आ जाता है आपका टोटल इनकम, और यही हमसे पूछा गया था।